नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने चैनल में और मैं आपका दोस्त ओम प्रकाश वर्मा। आज जो है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में नया मोड़ नया मोड़ डेली कुछ ना कुछ चल रहा है, तो उसी उपलक्ष्य में ये वीडियो बनाया है मैंने आपके लिए। नंबर एक तो सरकार कह रही है कि शिक्षा मित्रों के लिए पद खाली नहीं रखे जा सकते, मतलब शिक्षा मित्रों के लिए कोई भी सरकार पद खाली नहीं रखेगी। शिक्षा मित्रों से इतनी बड़ी दुश्मनी क्या है? और यह सरकार डर रही है कि सुप्रीम कोर्ट से कहीं बीएड बाहर और चालीस पैंतालीस परसेंट पास मार्क ना हो जाए, इसलिए हड़बड़ी में भर्ती जल्दी करने की इस पर बात करेंगे। और इंतज़ार क्यों नहीं हो रहा है चौदह जुलाई का सरकार से, तो इस विषय पर सभी पर हम चर्चा करेंगे। बने रहिए हमारे साथ वीडियो में दोस्तों लास्ट तक। यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और उनहत्तर हज़ार से संबंधित जो भी खबरें हैं वो आपको इस चैनल से मिलेंगी। चलते हैं खबरों की ओर। पहली खबर देखते हैं, शिक्षा मित्रों के लिए सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पद खाली नहीं रख सकते, सरकार ने स्पष्ट कह दिया है। और जो सुप्रीम कोर्ट ने नौ तारीख नौ जून के लिए जो आदेश दिया था उसके खिलाफ जो है सरकार सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है। उसकी सुनवाई शायद आज या कल में होने वाली है। तो ये शिक्षा मित्रों के लिए बड़ी दुख भरी खबर है, क्योंकि शिक्षा मित्रों से बड़ी दुश्मनी है सरकार की, जो शिक्षा मित्रों को बिल्कुल भी राहत देने के मूड में नहीं है। आप पढ़ते हैं, देखते हैं ये खबर कैसी है, क्या है इसमें। उत्तर प्रदेश में शिक्षा मित्रों की भर्ती का विवाद थमता नजर नहीं आ रहा। सुनवाई की तारीख तय चौदह जुलाई पहले अब राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई और कहा है कि उसे शिक्षा मित्रों के बगैर ही उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षकों की भर्ती करने दी जाए। ये अर्जी लेकर सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट में चौक पहुंच गई है और इधर रिजवान अंसारी ने अपनी भी तैयारी पूरी कर रखी है। और शिक्षक भर्ती परीक्षा दो हज़ार उन्नीस में सिर्फ आठ हज़ार अठारह शिक्षा मित्र ही साठ पैंसठ जो पास के मार्क रखा लगा था जो एग्ज़ाम के बाद, तो उसमें जो है सब जो सामान्य वर्ग के, आरक्षित वर्ग के कुल मिला के शिक्षा मित्र जो पास हुए हैं वो आठ हज़ार अठारह हैं, जो साठ परसेंट और पैंसठ परसेंट जो पासिंग मार्क लगाया था परीक्षा से पहले, परीक्षा के बाद, वो बहुत मतलब गलत था। उसी को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट, लखनऊ खंड भी में हाईकोर्ट में भी मुकदमा चलता रहा। सुप्रीम कोर्ट पहुँचे क्योंकि ये अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार जो भर्ती है वो एक लाख सैंतीस हज़ार की शिक्षा मित्रों की ही भर्ती है।
इस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे तो सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ से शिक्षा मित्रों को राहत दी और कहा कि जो भी चालीस पैंतालीस परसेंट पासिंग मार्क उत्तीर्ण कर रहे हैं उनके पद रिजर्व करने का आदेश दिया था इक्कीस जून के लिए, लेकिन सरकार ने वो नहीं माना। इसके बाद दोबारा रिजवान अंसारी जी गए कोर्ट और उन्होंने नौ जून के लिए आदेश कराया कि सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पद जो है खाली रखे जाएँ और शेष पदों पर सरकार भर्ती कर सकती है। तो इसी को लेकर सरकार शिक्षा मित्रों के खिलाफ अब जो है सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है और वहां उसने अर्जी लगा दी है। और ये ये भी कहा है कि राज्य में शिक्षकों के इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद अभी और खाली हैं। ये बिल्कुल जुमला है सरकार का। अधिवक्ता राकेश मिश्रा के जरिए शीर्ष अदालत में दाखिल विस्तृत अर्जी में राज्य सरकार ने कहा कि प्रदेश में सहायक शिक्षकों की इक्यावन हज़ार एक सौ बारह रिक्तियाँ मौजूद हैं, जिनकी भर्ती और विज्ञापन प्रक्रिया अभी शुरू नहीं की गई है। यदि कोर्ट सरकार को शिक्षक भर्ती परीक्षा दो हज़ार उन्नीस को जारी रखने की अनुमति दे तो किसी पक्ष का कोई नुकसान नहीं होगा। फैसला होने पर शिक्षा मित्रों को अगली भर्ती में एडजस्ट किया जा सकता है। यदि पद खाली रखे जाते हैं तो इससे अनावश्यक मुकदमेबाजी पैदा होगी, क्योंकि साठ और पैंसठ प्रतिशत फीसदी से कम अंक वाला लाने वाले गैर शिक्षा मित्र उम्मीदवार इसी आधार पर नियुक्ति लेने का दावा करेंगे। ऐसे लोगों की संख्या दो लाख पंद्रह हजार सामान्य और आरक्षण दोनों से ज़्यादा है। वहीं शिक्षा मित्रों को इस भर्ती में एडजस्ट करने से जिलों में आवंटन, आरक्षण और रोस्टर की समस्या पैदा होगी, जिससे जटिलता बढ़ेगी और भर्ती में बेहद विलंब होगा। साथ ही शिक्षा का नुकसान होगा, स्कूलों में शिक्षक कार्य के लिए शिक्षक उपलब्ध नहीं होगा। आगे सरकार जो है चौदह जुलाई के इंतजार क्यों नहीं कर पाई? क्या अभी विद्यालय खुल रहे हैं? इसमें क्या राज है, ये समझ नहीं आ रहा है अभी तक। तो ये थी खबर। सरकार के द्वारा दाखिल मॉडिफिकेशन के अनुसार जो चालीस और पैंतालीस परसेंट पर जो उत्तीर्णांक है उसको पास करने वाले शिक्षा मित्रों की संख्या बत्तीस हज़ार छः सौ उनतीस है और जो बत्तीस हज़ार छः सौ उनतीस संख्या जो चालीस परसेंट पैंतालीस पर उत्तीर्ण हो रही है वो है एक। ये नेक्स्ट खबर बता, बताते हैं कि सरकार शिक्षा मित्रों को जबरन बाहर करने पर उतारू। वीरेंद्र छोकर। आगरा प्रदेश में योगी सरकार द्वारा कराई जा रही उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से शिक्षा मित्रों को जबरदस्ती बाहर कर रहे हैं, जबकि पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह को सर्वोच्च न्यायालय से समायोजित होने के बाद रिक्त हुए एक लाख सैंतीस हज़ार पदों पर भर्ती की जा रही है। सर्वोच्च न्यायालय ने अपने निर्णय में कहा था कि सरकार आगामी शिक्षक भर्तियों में टेट पास शिक्षा मित्रों को अवसर प्रदान करते हुए विशेष वेटेज देकर शिक्षक बना सकती है, लेकिन सरकार ने कुछ नहीं किया। ऐसा ही एक एग्जाम उस पर और लगा दिया जैसे शिक्षा मित्र स्वतः ही बाहर हो जाएं। और चालाकी से एक दिन बाद, एग्जाम के एक दिन बाद जो है कटाफ रख दिया, वो उत्तीर्णांक रखा साठ पैंसठ, ये भी एक छल कपट था। कहीं ऐसा है कि शिक्षा मित्र जो केस लेके गए हैं सुप्रीम कोर्ट, हो सकता है कि सरकार ऐसे डर रही है कि क्योंकि बी एड इसमें अवैध है प्राइमरी में, वो सभी जानते हैं। इसलिए जो है अगर सुनवाई चलती है, वहाँ कोई केस चलता है तो बी एड हंड्रेड परसेंट बाहर हो जाएगा और चालीस पैंतालीस पास मार्क हो जाएगा, क्योंकि इसका जो फर्स्ट पार्ट है अड़सठ हज़ार पाँच सौ, उसमें शिक्षा मित्र जो भर्ती हुए हैं वो चालीस पैंतालीस पे हुए हैं, तो उसका सेकंड पार्ट ये सुप्रीम कोर्ट मान रही है। इसको इससे हम कह सकते हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट में केस चलता है तो हंड्रेड वन परसेंट चालीस पैंतालीस और बी एड बाहर होगा।